Hello everyone, this is me Shivani Shivi and welcome back to my channel. So आज मैं आप सबसे ज्वार के फ़ायदों के बारे में बात करने वाली हूँ। इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो चलिए फिर ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेसन। ज्वार की सबसे खास बात यह है कि यह ग्लूटेन फ्री होता है। ज्वार हड्डियों को मजबूत बनाता है। ज्वार में मैग्नीशियम की पर्याप्त मात्रा होती है जो शरीर में कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। मजबूत हड्डियों के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी होता है। ज्वार वजन घटाने में और ब्लड के स्मूथ फ्लो में भी मदद करता है। ज्वार में फाइबर काफ़ी मात्रा में होता है। ज्वार को डायबिटीज़ में भी फ़ायदेमंद माना गया है। इसके अलावा यह शरीर में इंसुलिन और ग्लूकोज के स्तर को भी मेंटेन करके रखता है। ज्वार में fibre, protein, calcium, magnesium, potassium, iron होते हैं जो हेल्दी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ भी पाई जाती हैं। ज्वार हार्ट संबंधी बीमारियों और गठिया के रोगों में भी फ़ायदेमंद माना जाता है, इसलिए ज्वार को डाइट में ज़रूर शामिल करें। दांतों के दर्द में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपके दांतों में दर्द हो रहा है तो ज्वार का पेस्ट बनाकर मंजन करने से दांतों का दर्द दूर हो जाता है, सूजन में भी आराम मिलता है। ज्वार का आटा पौष्टिक होता है और बॉडी को एनर्जी देता है। ज्वार के बीजों का सेवन करने से कब्ज़, एसिडिटी तथा अन्य पाचन संबंधी रोगों में लाभ होता है। ज्वार उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिन्हें गेहूं खाने से दिक्कत होती है। ज्वार पोषक तत्वों का खजाना है। यह पाचन तंत्र को अच्छा करता है और पेट की समस्याओं से छुटकारा दिलाता है। बहुत लोग इसका सूप बनाकर पीना पसंद करते हैं और कुछ लोग इसको रोस्ट करके खाना पसंद करते हैं। रोस्ट करना मतलब भून कर खाना पसंद करते हैं। इसको खाने से शरीर में ठंडक मिलती है, इसलिए गर्मी में इसे ज़रूर खाना चाहिए। इसकी तासीर ठंडी होती है। ज्वार का आटा शरीर में प्रोटीन की कमी को पूरा करता है, कैंसर के खतरों को भी कम करता है और साथ ही हार्ट एंड डायबिटीज़ के रोगियों के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। ज्वार खाने से कब्ज़ की समस्या नहीं होती है। ज्वार कोलेस्ट्रॉल लेवल को कंट्रोल करने में भी मदद करता है। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, यूज़फुल लगी होगी, और अगर लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। लाइक, शेयर और एक अच्छा सा कमेंट भी। सो आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.